दोस्तों KLD CLSSES में आप सभी का स्वागत है। आज हम बात करने वाले हैं भारत और pakistan में संविधान को खतरा लेकर क्यों बात किया जा रहा है, चाहे वो भारत हो या pakistan, दोनों देशों में ये कहा जा रहा है कि जो संविधान है प्रेजेंट टाइम में उस पर खतरा। pakistan में तो संविधान जब से लागू किया गया तब से तो उसका कोई वैल्यू ही नहीं, लेकिन भारत में संविधान जब से 1950 से लागू किया उसकी बहुत ही वैल्यू है, आज भी वैल्यू है। लेकिन आज बताया जा रहा है कि संविधान खतरे में है। इसके बारे में हम बात करेंगे कि किस ऐसे कह सकते हैं कि कौन से ऐसा विवाद है जिसके कारण से pakistan हो या भारत हो, दोनों देशों में ये कहा जा रहा है कि आज प्रेजेंट टाइम में संविधान खतरे में है। तो मैं सबसे पहले ये बात करूँगा कि pakistan में कौन सा ऐसा मुद्दा हो गया है जिसके कारण से वहाँ पे विरोध और कई लोग सपोर्ट भी कर रहे हैं। जैसे होता है ना कि कई पक्ष सपोर्ट कर रहे हैं, कई पक्ष जो है विरोध कर रहे हैं। उसी तरह से भारत में आज क्या हो चुका है जिसको लेकर कई लोग उसको सपोर्ट कर रहे हैं और कई लोग उसका विरोध कर रहे हैं। तो मैं ये भी सबसे पहले एक लाइन आपको बताना चाहता हूँ कि माओ तंग से तुंग का एक प्रसिद्ध उदाहरण उन्होंने बताया था कि आसमान तले ज़बरदस्त उथल पुथल है, आसमान तले ज़बरदस्त उथल पुथल है और परिस्थिति शानदार है। भारत को देखें या pakistan को, चैन एक पल नहीं है और कोई हल नहीं है। तो ये दोनों देशों में, चाहे वो भारत हो या pakistan हो, आज हम या कह सकते कि आज हम भारत और pakistan से कोई लड़ाई नहीं, ना pakistan से कोई इस तरह से परेशानी है, ना ही pakistan को भारत से, किसी भी दोनों देशों को किसी देश से परेशानी नहीं है। आज परेशानी सिर्फ अपने देश में अपने ही लोगों से हो रहा है और क्या हो रहा है इसके बारे में हम बात करेंगे। वही बात किया जा रहा है कि भारत हो या pakistan, दोनों देशों में सारी लड़ाई आज जो है संविधान से ही लेकर है। अब भारत भी यही सोच रहा है कि संविधान में संशोधित करके उसे अपने हिसाब से चलाया जाए और pakistan भी वही सोच रहा है कि किसी तरह से संविधान में संशोधित करके अपने लोगों को बचाया जाए, अपने ही अपने हिसाब से सरकार को चलाया जाए। तो सबसे पहले हम ये बात करने वाले हैं कि pakistan सरकार क्यों ये संविधान को लेकर ये बता रही है कि हम इसको संशोधन करेंगे, या उनके पास यही ऑप्शन है कि अगर वो संविधान में संशोधन नहीं करेंगे तो उनके पास कोई ऑप्शन नहीं होगा कि वो इस जो कह सकते हैं कि संकट आया हुआ है, जिसे हम संकट ही कह सकते हैं कि pakistan में, उससे बचाया जा सके। अभी आपको पता होगा कि pakistan में वहाँ की विशेष अदालत, हम कह सकते हैं कि pakistan की विशेष अदालत ने भूतपूर्व फौजी परवेज़ मुशर्रफ को मौत की सज़ा सुनाई। जैसे ये सज़ा सुनाई गई, मैं मानो कि pakistan के ऊपर जो pakistan की सरकार है और जो सेना है, दोनों के ऊपर आसमान टूट गया। ये जैसे ही फैसला सुनाया गया उसके बाद से दोनों कह सकते हैं कि जो कोर्ट है, वहाँ की जो स्पेशल कोर्ट है जिसने फैसला सुनाया है, उसको लेकर विरोध प्रदर्शन हो रहा है कि ऐसा तो संविधान में लिखा नहीं, आप ऐसा क्यों, ये पहली बार है, इसके पहले आपने किसी जो कह सकते हैं कि फौजी है उसको क्यों मौत की सज़ा नहीं सुनाई। तो इस तरह से कई लोग सपोर्ट में आए हैं pakistan में इसके कि ये जो फैसला सुनाएगा बहुत ही अच्छा है। और कई लोग ये बताएँ हैं कि इस तरह से सेना को कमज़ोर किया जा रहा है और जो कोर्ट है या चाहे सुप्रीम कोर्ट है या हाई कोर्ट है pakistan में, वो मजबूत अपने आप को शक्तिशाली समझ रही है। तो इसके कारण से अब ये समस्या आ रही है कि चाहे वो pakistan की सरकार हो या pakistan की सेना, उसके सामने यही ऑप्शन है कि ये जो परवेज़ मुशर्रफ जी को फांसी की सज़ा सुनाई गई है, उनको बचाने के लिए मात्र एक ही ऑप्शन यही है कि क्या संविधान में संशोधन कर दिया जाए। तो यही यही चीज़ समस्या आ रही है कि जो लोग गलत किए हैं उनको बचाने के लिए संविधान में जब संशोधन किया जाता है या देश में ऐसी सी चीज़ें आती हैं जिसके लिए संविधान में संशोधन या गलत फ़ायदा उठाने के लिए संविधान में संशोधन किया जाता है या संविधान का गलत मार्ग उठाया जाता है, तो समझिए उस देश में संविधान कह सकते हैं कि गलत रास्ते पे या वहाँ पे संविधान खतरे में होता है। कोर्ट के मुख्य न्यायाधीश हैं, ये भारत के एजेंट बताए गए। तो इस तरह से जो आरोप लगाया जाता है, हमेशा संविधान की बुराई किया जाता है। Pakistan में शुरू से ही Pakistan में संविधान को नहीं माना गया। भारत में तो आज संविधान की बहुत ही वैल्यू है, कह सकते हैं कि चाहे वो किसी भी कोई भी पार्टी हो, चाहे वो राजनीतिक पार्टी हो या आम लोग होते हैं, हमेशा संविधान की इज्जत करते हैं। लेकिन Pakistan में जब से संविधान लागू किया गया है तब से अभी तक कोई भी उसकी वैल्यू नहीं, हमेशा वहाँ पे सेना का सरकार चलता है। इसी के कारण से ये आ रहा मामला कि ऐसा कोर्ट क्यों फैसला सुनाया, जो परवेज़ मुशर्रफ जी हैं उनको फांसी की सज़ा क्यों सुनाई दी, हम इसको लेकर संविधान में संशोधन करेंगे। यही उनके पास एक ऑप्शन है। इसी कारण से कहा जा रहा है कि Pakistan में संविधान को लेकर कह सकते हैं कि खतरा आ चुका है। आगे बात करते हैं इंडिया में क्यों बताया जा रहा है कि भारतीय संविधान भी खतरे में है, क्योंकि जो भारतीय संविधान है 26 जनवरी 1950 को भारत में लागू किया था, उसके बाद से आज भारत में लगभग 130, लगभग 130 या 100 से प्लस हम कह सकते हैं कि भारतीय संविधान में 100 से अधिक संविधान संशोधन हो चुके हैं। ये कोई ये जरूरी नहीं है कि सिर्फ कांग्रेस की पार्टी के शासनकाल में हुआ, दोनों सरकार, चाहे वो बीजेपी की सरकार हो या कांग्रेस की सरकार हो, हमेशा संविधान में संशोधन किया गया है। और आज लगभग एक सौ से अधिक, लगभग 130 संविधान संशोधन हो गया है। और जब भी सरकार आती है, चाहे वो किसी भी पार्टी की हो, कांग्रेस की हो या बीजेपी, वो अपने हिसाब से देश को चलाने के या संविधान को अपने हिसाब से करने की कोशिश करते हैं। वो सोचते हैं कि जो हमारी कार्यपालिका है उसको हम अपने आप को मजबूत से करने की कोशिश करें, चाहे वो न्यायपालिका हो या व्यवस्थापिका, उससे अपने आप को मजबूत करने की कोशिश करते हैं। इसी के कारण से आज सबसे बड़ी समस्या ये मानी जा रही है कि जो कार्यपालिका होती है जब अपने आप को शक्तिशाली मानते हैं, क्योंकि भारत में देखिए आज जैसे Pakistan की बात हम अलग कर सकते हैं, संविधान में वहाँ पर कोई भी कार्य संविधान से नहीं चलता, लेकिन भारत में आज भी सारे काम संविधान से चलते हैं। लेकिन जब कोई भी एक पार्टी जैसे होता है कि जैसे हमारे यहाँ पे सरकार के तीन पार्ट होते हैं, कार्यपालिका होता है, न्यायपालिका और व्यवस्थापिका, सभी को समान अधिकार दिया गया है। लेकिन जब कोई भी अपने आप को शक्तिशाली करने की कोशिश करती है तो उस देश में जो संविधान होता है वो वहीं पे महत्वहीन या उसका जो वैल्यू होता है वो कम हो जाता है, चाहे वो कार्यपालिका अपने आप को शक्तिशाली समझे या न्यायपालिका या वहाँ पे व्यवस्थापिका, तीनों को पावर वैल्यू दिया गया। वही चीज़ है कि आज जो सरकार है वो संविधान को बदल रही है, वो अपने हिसाब से करने की कोशिश कर रही है। इसी के लिए कहा जा रहा है कि यहाँ पे भारत में भी संविधान को खतरा है। और जब से ये CAA NRC की बात हो रही है और तब से भारी विरोध प्रदर्शन हो रहा है, चाहे वो प्रस्तावना को लेकर या प्रेम्बल को लेकर बात हो रही है या फंडामेंटल राइट मूल अधिकार को लेकर बात किया जा रहा है। क्योंकि भारत एक धर्मनिरपेक्ष देश है, जैसे Pakistan है वो तो धर्मनिरपेक्ष नहीं कह सकते, वहाँ पे एक इस्लामिक कंट्री है, लेकिन जो भारत है यहाँ पे सभी धर्म रहते हैं, इसी कारण से इसको धर्मनिरपेक्ष कहा गया है। तो जब कोई भी चीज़ बनाया जाता है भारत में तो सभी धर्मों को समान या कह सकते हैं कि उसको ध्यान रख के, सभी धर्मों को ध्यान में रख के कोई नियम या कानून बनाया जाता है। लेकिन आज के समय में जो CAA और NRC की बात किया जा रहा है, उसमें आके जो धर्म की बात किया जा रहा है उसमें एक विशेष धर्म को ही इस तरह से शामिल किया गया है। इसके कारण से ये कई पार्टी, चाहे वो कांग्रेस पार्टी हो या अन्य पार्टी हो, सभी ने इसका विरोध किया है, चाहे वो अनुच्छेद चौदह हो या जो हमारा फंडामेंटल राइट है और अनुच्छेद है, चाहे वो पच्चीस हो या अट्ठाईस हो, सभी को लेकर ये बात किया जा रहा है कि अगर ये ऐसा होता है, देश में लागू किया जाता है, जैसे CAA तो लागू हो चुका है और NRC अगर लागू होता है और इस तरह से कुछ लोगों को बाहर किया जाएगा तो ये जो संविधान है, भारतीय संविधान है, उसके खिलाफ जाएगा। और ये भी आज सबसे बड़ी समस्या है कि जो सवाल भारत में शाहरुख खान, सलमान खान, अक्षय कुमार व अन्य लोगों से जो बड़े बड़े राजनेता या जो भी पॉलिटिशियन है, सबसे पूछा जा रहा है कि आप सरकार के खिलाफ हैं या सरकार के साथ हैं, ये सबसे पूछा जा रहा है। वही सवाल pakistan में देखते हैं कि pakistan में बिलावल भुट्टो, मरियम नवाज और शहबाज से पूछा जा रहा है कि आप सरकार के साथ हैं या सरकार के कह सकते हैं कि विपक्ष में। तो यही सबसे बड़ी समस्या आ रही है कि कुछ लोग ये भी कह रहे हैं कि इतिहास पढ़ने का समय नहीं है। आज कुछ लोग कह रहे हैं, चाहे वो भारत हो या pakistan, कि आज हमें इतिहास पढ़ने की ज़रूरत नहीं है, पढ़ने का समय नहीं है, हमें इतिहास बनाने के समय है। हम इतिहास को बदलना चाहते हैं, जिस तरह से पहले बनाया गया था वो इतिहास पूरी तरह से गलत है। हमें एक नया इतिहास बनाना होगा जिससे जो हमारे होते हैं ना कि आगे आने वाली पीढ़ी वो समझ पाए कि किस तरह से हमने इस देश पे शासन किया या इसे हम चलाया। तो ये थी हमारी आज की सबसे इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन। आप जरूर बताइए कि भारत के संविधान पे खतरा है या pakistan, या दोनों देश के जो संविधान है उस पर खतरा है या नहीं। इसी प्रकार से जैसे कोई इन्फॉर्मेशन आएगी मैं आपको जरूर सूचित करूंगा। इसी प्रकार से बने रहने के लिए आप सभी दोस्तों का KLD CLSSES की ओर से धन्यवाद।